Modi Sarkar जब से देश की सत्ता पर काबिज हुई है, देश का हाल बेहाल हो गया है। अर्थव्यवस्था पटरी से उतर गई है, बेरोजगारी और महँगाई दर आसमान छू रही है। विपक्ष हमेशा ही बीजेपी पर आरोप लगाती आई है कि बीजेपी ने देश की हालत बद से बदतर कर दी है। इतना ही नहीं, विपक्ष हमेशा ही बीजेपी की नीतियों पर सवाल उठाता आया है। इसी कड़ी में अब एक बार फिर Rahul Gandhi ने Modi Sarkar की कई नीतियों की आलोचना की। तो क्या कुछ बोले कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi, चलिए देखते हैं ये रिपोर्ट। Modi Sarkar जब से सत्ता में आई है, सिर्फ अपनी मनमर्जी चला रही है और सरकार का ये तानाशाह रवैया देश के लिए हानिकारक साबित हो रहा है। हालाँकि विपक्ष बार-बार सरकार की नीतियों पर सवाल उठाता है और सरकार की आलोचना करता रहता है। उसी कड़ी में अब एक बार फिर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने Modi Sarkar पर निशाना साधा है। उन्होंने सरकार की सभी नीतियों पर सवाल उठाते हुए उसे निशाने पर लिया। चेन्नई में बीते दिन कांग्रेस नेता Rahul Gandhi मुख्यमंत्री और डीएमके अध्यक्ष M K Stalin पर लिखी किताब उंगलील उरुवन का विमोचन करने पहुँचे थे। इस दौरान अपने संबोधन के दौरान उन्होंने भाजपा पर जमकर निशाना साधा। भाजपा पर तंज कसते हुए कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने अनुच्छेद 370 को खत्म करने को लेकर कहा कि ये ऐसा कदम है जो पहले कभी नहीं हुआ। इतना ही नहीं, राहुल ने कहा कि जम्मू कश्मीर के लोग अब खुद पर शासन नहीं करते हैं, उत्तर प्रदेश, गुजरात के नौकरशाह उन पर शासन करते हैं। इसके अलावा बीएसएफ की शक्तियों को बढ़ाने का जिक्र करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि पंजाब में सैकड़ों किलोमीटर जमीन एक तरफा छीन ली गई और बीएसएफ को बिना किसी सवाल या चर्चा के दे दी गई। Rahul Gandhi ने पीएम मोदी पर हमला करते हुए कहा, जब प्रधानमंत्री यहां आते हैं तो तमिलनाडु के लोगों पर कोई और विचार थोपने की कोशिश करते हैं। उन्हें समझ में नहीं आता कि तमिलनाडु केवल दो शब्द नहीं है, बल्कि 3000 साल हैं। वह राज्य और देश का अपमान करते हैं। यानी Rahul Gandhi ने एक बार फिर भाजपा की कमियों और खामियों को उजागर किया। इससे पहले यूक्रेन में फंसे भारतीयों को लेकर चिंता जाहिर करते हुए उन्होंने Modi Sarkar को जमकर फटकार लगाई थी। db live ki report.